ओम शांति। मेरा भारत स्वस्थ भारत में स्वस्थ परिचर्चा के अंतर्गत सभी दर्शकों का स्वागत है। नमस्कार। हम अभी तक विशेष जानकारी लेते आ रहे हैं महिलाओं के स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं के बारे में, जैसे कि PCOS, menopause, breast feeding, menses problem, बहुत सारी समस्याएं आपको जानने को मिली और आगे भी मिलती रहेंगी। इस बार हमारे बीच में दर्शकों की तरफ से बहुत सारे प्रश्न आए हुए हैं और उन्हीं प्रश्नों के जवाब देने के लिए हमारे बीच में फिर से Dr. Pushpa Pandey जी हैं। Dr. Pushpa Pandey जी, बहुत बहुत आपका नमस्कार, स्वागत है।
नमस्कार, ओम शांति।
ओम शांति। Dr. Pushpa Pandey जी, हमने पिछले एपिसोड में मेनोपॉज की बातें की थी, पीसीओएस संबंधी समस्याओं के बारे में जो कि बात की थी, जो कि महिलाओं से संबंधित होता है, और साथ में ब्रेस्ट फीडिंग की बातें की थी।
जी जी।
तो जिसके लिए हमारे बीच में एक प्रश्न, बहुत सारे प्रश्न आए हैं और उसमें से एक प्रश्न है मेनोपॉज के बारे में, जो आपने पिछले एपिसोड में बताया था एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी होती है इस एज में और इस स्टेज में, तो उस एक्सरसाइज को कितना समय करना चाहिए, ये प्रश्न आया है।
जी जी। जी जी। हम्म हम्म हम्म।
जी।
एक्सरसाइज वैसे तो हमने बतलाया था कि वैरायटी जो होती है, सिर्फ एक तरह की एक्सरसाइज नहीं होती है, एक एरोबिक एक्सरसाइज होती है, हम्म, एक स्ट्रेच बिल जो स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज, मतलब कि अंगों को जो जॉइंट्स होते हैं उसे ओपन होते हैं, है ना, कि गर्दन की एक्सरसाइज, हाथ पैर थोड़े से वो करना, सूक्ष्म, जिसको सूक्ष्म व्यायाम कहते हैं।
वैरायटी का। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म जी। हाथ की एक्सरसाइज, जी जी, बैलेंस एक्सरसाइज भी आपने बताई।
हाँ, और एक बैलेंस एक्सरसाइज भी हमने बात की थी, और स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज मतलब कि स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, ये हाँ सारी हमने एक्सरसाइज की बात की थी।
जी। हम्म। हम्म।
हाँ, तो जो एरोबिक एक्सरसाइज है उसका ड्यूरेशन जो डब्ल्यू एच ओ बतलाता है कि लगभग एक हफ्ते में, एक हफ्ते में दो घंटे तीस मिनट तक पूरा ऐसे एवरेज होना चाहिए, मतलब पूरा टोटल होना चाहिए।
हम्म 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 जी। जी जी।
तो ऐसा नहीं कि एक ही दिन में आप कर लो, <laughs> पता चला हमने एक दिन कर लिया और पाँच दिन आराम से फिर वो सेडेंटरी लाइफस्टाइल फिर सो रहे।
हम्म हम्म। जी। जी जी।
नहीं, हर दिन प्रतिदिन करना जरूरी है।
हम्म।
पाँच दिन करें तो भी चलेगा, लेकिन ऐसा नहीं कि एक दिन कर लिया और ठीक है, हर दिन करना, तो सात दिन में इसमें डिवाइड करके करना चाहिए, है ना।
जी। हर दिन करना ज़रूरी है। जी जी।
तो ये देखा गया है कि अगर आप पंद्रह बीस मिनट भी पर डे करते हो तो उसका फ़ायदा होता है।
जी। बहुत फ़ायदा होता है।
तो इसको एरोबिक एक्सरसाइज कहते हैं। आप पंद्रह बीस मिनट अच्छा ब्रिस्क वॉकिंग करें तो अच्छा है, है ना।
जी। जी जी। मैंने इसको करनी है, ऐसा नहीं कि एक बार करके छोड़ दिया।
और धूप में ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, हमेशा करना चाहिए।
जी जी।
मतलब इसमें कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है कि लगातार करना जरूरी है।
हम्म हम्म।
ऐसा नहीं कि एक दिन दो दिन किया और फिर छुट्टी, और या एक महीने कर लिया और एक महीने नहीं किया, ऐसा नहीं कर सकते।
जी जी। जी जी।
सात दिन में आप दो दिन नहीं करो चलेगा, एक दिन नहीं करोगे चलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है वो बहुत ज़रूरी है, तब वो हमारे सिस्टम में इफ़ेक्ट होता है।
जी जी। हम्म हम्म। जी। जी, जी, जी।
और ये तो है कि आप 10-15 मान लीजिए आपको नहीं मिलता है आधे एक घंटे ऐसे करने का, आप 15 मिनट कर लो ना।
जी।
और सबसे अच्छा तो हम कहते हैं म्यूजिकल एक्सरसाइज होता है।
जी, जी। आपने बताया भी था कि डांस सीख लो <laughs> उसी एज में तो।
हाँ, म्यूजिकल एक्सरसाइज सबसे, हाँ, आप या फिर जैसे आप घूमने भी जा रहे हो, है ना, तो घूमने का तो मुझे सबसे अच्छा ये लगता है, इसको यौगिक वॉकिंग भी बना सकते हैं, है ना।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
जैसे मान लीजिए आप जा रहे हैं, हाँ, और हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए अंधेरे में नहीं जाना चाहिए।
हुँ, हुँ, हुँ।
अंधेरे में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होता है, तो जब सूर्य की रोशनी आ जाती है ना, उस समय जाना चाहिए।
जी, जी। हुँ, हुँ।
और ख़ास मेनोपॉज में इस बात का ध्यान रखना है कि कार्डियक प्रॉब्लम थोड़ा सा ज़्यादा हो जाती है ना, संभावना ज़्यादा बढ़ जाती है, तो ठंड के समय तो बिल्कुल ही ना जाएं,
हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी। अच्छा, घर में ही थोड़ा एक्सरसाइज कर लें, हाँ।
घर में रहें, मतलब जब थोड़ा सा गर्म हो, थोड़ा धूप आ जाए, उस समय जाना चाहिए।
जी, जी।
और उस समय जैसे अब सूरज होता है ना, जैसे सूरज उगता है तो उसकी एक लालिमा रहती है, सुंदर सी लालिमा रहती है ना, तो आप ये अगर अनुभव करते हैं कि परमात्मा है, परमात्मा भी बिल्कुल लाइट, is light, क्योंकि सभी गॉड को लाइट के रूप में ही तो मानते हैं, लाइट के रूप में मानते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी। जी, जी, जी। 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 हुँ, हुँ, हुँ। लाइट के रूप में ही मानते हैं।
तो आप ये अनुभव करो कि उसे ऑरेंज कलर की ऐसे कितनी सुंदर लगती है ना, तो जो प्योरिटी की जो लाइट होती है वो भी ऑरेंज कलर की होती है।
जी, जी। जी, जी।
तो अगर ये अनुभव करो कि उससे सूर्य जैसे परमात्मा उसी के समान है, तो उससे मुझ में ऑरेंज कलर की प्योरिटी की लाइट आ रही है और जो मेरे बॉडी को प्योर कर रही है, तो इसको हम यौगिक वॉकिंग भी बना सकते हैं।
जी।
तो कितना अच्छा फ़ायदा है, आप वॉक भी कर रहे हो, फिजिकल फ़ायदे तो हो ही रहे हैं, आपको मेंटल स्पिरिचुअल फ़ायदे भी हो रहे हैं, और एंडोर्फिन वॉकिंग से भी रिलीज होता है, और ये तरह से आपका चलते फिरते मेडिटेशन हो गया, तो कितना अच्छा फ़ायदा, यौगिक वॉकिंग हो गया।
जी, जी। बहुत फ़ायदा है। हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी। योगिक वॉकिंग। जी, योगिक वॉकिंग जो बताया पुष्पा जी ने, उसको ज़रूर आप करिए और उसको जीवन में उतारिएगा। डॉक्टर Pushpa Pandey जी, हमने पीसीओएस की बात की थी, जो अगला हमारे पास सवाल आया है उसमें हमारे दर्शकों ने पूछा है कि पीसीओएस में क्या टेस्ट हो सकते हैं, क्या टेस्ट कराने चाहिए?
जी। वैसे तो हम चर्चा कर चुके हैं इसमें कि जब आप डॉक्टर के पास जाओगे तो डॉक्टर कुछ ब्लड टेस्ट की सलाह देता है, और उसमें जो हार्मोन्स होते हैं जैसे कि एलएच होता है, एफएसएच होता है, और ख़ास मेल हार्मोन करवाते हैं, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन करवाते हैं, इंसुलिन लेवल करवाते हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी।
ये चीज़ें जो हैं ये खास कराई जाती हैं। और फिर अल्ट्रासाउंड ज़रूर कराया जाता है, अल्ट्रासाउंड कराया जाता है उस समय।
जी, जी।
अ, अगर क्योंकि वो मोटी रहती है ना, यूजुअली पीसीओएस वाले मोटे रहते हैं, तो हम लोग थायराइड हार्मोन भी कराते हैं कि ऐसा तो नहीं कि थायराइड के कारण कुछ प्रॉब्लम हो, तो वो हार्मोन भी ज़रूर कराया जाता है उसमें।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी। और साथ में इसके इलाज क्या हो सकते हैं?
हाँ, इलाज इलाज डिपेंड करता है कि आपको उस किस समय आप आए हो।
आपकी प्रॉब्लम उस समय क्या है।
क्या है?
मान लीजिए टेस्टोस्टेरोन बढ़ गया और आप लेट आए, उसका असर आपकी बॉडी में आ गया, हेयर्स आ गए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म।
अब हेयर्स को तो एक्नी आ गया, है ना।
जी, जी।
तो इसके लिए हार्मोन तो काम करता है, टैबलेट्स आती हैं, है ना, लेकिन मेन जो ट्रीटमेंट है वो है लाइफ स्टाइल चेंज करना।
जी, जी। जी, जी। जी।
लगभग मेन तो इसी पर फोकस करना है।
जी।
बाकी जो दवाइयां हैं वो जब तक आप लाइफ स्टाइल चेंज कर रहे हो तब तक के लिए सिर्फ होती हैं, लेकिन आपने दवाइयाँ ली और लाइफ स्टाइल चेंज नहीं किया तो आप में कोई चेंज नहीं आना।
जी। जी, जी। हम्म, हम्म। जी। कोई चेंज नहीं।
अब जो हेयर्स आ गए हैं अब उसके लिए क्या करना है, अब आ ही गए हैं जो, तो वो दवाइयों से अब वापस तो कम ही होते हैं। मान लो छोटे-छोटे हैं तो हम लोग देते हैं, उसमें हार्मोन ही देते हैं, लेकिन हार्मोन का इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता, तो फिर लेज़र, अ, वो कराना पड़ता है, लेज़र ट्रीटमेंट कराना पड़ता है, मतलब वो, अ, हेयर्स को रिमूव कराना पड़ता है, वो तो कराना पड़ता है।
हम्म, हम्म। हम्म। जी। हाँ जी। जी, जी। हम्म।
लेकिन जब हार्मोन्स, अ, देते हैं तो डिपेंड करता है कि आप कितने दिन में आप लाइफस्टाइल चेंज कर रहे हो, मतलब एक्सरसाइज कर रहे हो, आप अपने थिंकिंग को चेंज कर रहे हो और आप डाइट चेंज कर रहे हो, तो जितना लंबा समय है ना आप करते हो, जब तक चेंज करते हो तो उतना लंबा समय हार्मोन दिया जाता है।
हम्म, हम्म। जी, जी। जी, जी। जी, जी। जी, जी।
और ये देखा गया है कि आप भले कोई ट्रीटमेंट ना भी लो, आपने सिर्फ लाइफस्टाइल चेंज कर ली तो आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल बिल्कुल रेगुलर हो जाता है।
जी, लाइफ स्टाइल चेंज करना बहुत ज़रूरी है।
हाँ, तो ट्रीटमेंट तो मेनली वही है कि अगर जो आपको प्रॉब्लम एक्नी है तो एक्नी के लिए भी हार्मोन देना पड़ता है, धीरे धीरे टेस्टोस्टेरोन लेवल कम हो जाता है।
हम्म, हम्म। जी।
ऐसे हम हार्मोन ट्रीटमेंट देते हैं जिससे कि जो मेल हार्मोन होते हैं ये थोड़े कम हो जाते हैं।
जी, एक और सवाल हमारे बीच में है दर्शकों की तरफ से।
हाँ।
वो सवाल ये है कि जैसे आपने पीसीओएस के बारे में बताया कि ये समस्या होती है, तो ये समस्या हमेशा होती है या ख़त्म भी हो जाती है?
हाँ, हाँ। वैसे एक बार अगर हो गई है तो ये नहीं कह सकते कि आपका हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा, है ना।
हम्म, हम्म। अच्छा, 100% ठीक नहीं होती।
हंड्रेड परसेंट नहीं कहा जा हंड्रेड परसेंट नहीं कहा जा सकता है, लेकिन अगर आपने लाइफ स्टाइल चेंज कर ली उसको कम किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है।
तो उसको हद तक हद तक कम किया जा
और जैसे मान लो इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है, जैसे हमने कहा ना कि पेशेंट जिस लेवल पे आते हैं, जिस कंडीशन में आते हैं, जिस प्रॉब्लम को लेकर आते हैं, उसका हम ट्रीटमेंट करते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मान लीजिए कि हमारे पास महिला इसलिए आ रही है कि बच्चे नहीं हो रहे हैं,
हम्म।
तो बच्चे ना होने का कारण होता है कि अंडे नहीं बनते हैं, एग्स नहीं बनते हैं, क्योंकि एग्स हमने कहा ना कि छोटे छोटे फॉलिकल्स रहते हैं लेकिन वो फटते नहीं हैं, तो अंडे बनते ही नहीं हैं, तो कहाँ से होगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। जी, जी, जी। हाँ जी।
तो फिर हमको उनको लाइफ स्टाइल के साथ साथ वो मेडिसिन देनी पड़ती है अंडे बनाने की।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी।
तो कभी टैबलेट भी देना पड़ता है, कभी कभी टैबलेट से भी फ़ायदा हो जाता है, और कभी कभी जो है हमको इंजेक्शन के फॉर्म में देना पड़ता है।
जी, जी।
तो उस हिसाब से उसका ट्रीटमेंट हम देते हैं,
हम्म। माने समस्या हमेशा के लिए ख़त्म नहीं की जा सकती, लेकिन अपनी लाइफ स्टाइल चेंज करके बहुत हद तक कंट्रोल कर सकते।
चेंज करके उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं।
जी जी। एक और अगला सवाल हमारे बीच में, जो आपने बात की थी ब्रेस्ट फीडिंग के बारे में कि माँ ही बच्चे के संसार है, तो उस समय
ना पीसीएस की एक प्रॉब्लम और जो मुझे अभी याद आ रही है, है ना, कि वो ट्रीटमेंट या जो आपने बताया कि कभी-कभी मेंटल प्रॉब्लम से भी आते हैं,
जी जी जी। हम्म। अच्छा, psychology problem।
Psychological problem, psychological problem से आते हैं।
जी जी।
तो शारीरिक बात तो हम ध्यान रखते हैं, लेकिन कभी-कभी साइकोलॉजिकल, क्योंकि उस समय एडोलेसेंट एज में और बाकी एज में भी बहुत इरिटेशन होता है, क्योंकि फिजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं ना, और मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर होना और मोटापा, इतना मेहनत कर रहे हैं तो भी मोटापा कंट्रोल नहीं हो रहा है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
कभी-कभी ऐसा होता है ना कि बाकी लोगों, अब स्कूल में बच्चा जा रहा है, है ना, अब वो बच्ची जा रही है और देख रही है कि बाकी लोगों को तो इतना मेहनत भी नहीं करना पड़ रहा, हम इतना मेहनत कर रहे हैं तो भी इतनी परेशानी हो रही है, तो पढ़ाई में फोकस की जगह अपने शरीर में ही सारा वो हो जाता है।
हम्म हम्म। हाँ। हम्म।
सारा फोकस जब शरीर में जाता है तो उसको थोड़ा सा साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम भी हो जाती है।
हो जाती है।
तो कभी-कभी उसकी डीप काउंसलिंग तो करनी ही पड़ती है, माँ बाप के साथ कभी-कभी काउंसलर के पास भी ले जाना पड़ता है, जो उसको बतलाए, काउंसलिंग कराना पड़ता है।
हम्म हम्म हम्म। जी, काउंसलिंग कराना बहुत ज़रूरी है। जी जी।
तो उस समय बहुत आवश्यक है कि हम उसका मेंटल लेवल का भी ध्यान रखें कि इतना ज़्यादा पीसीओएस की प्रॉब्लम तो नहीं है।
जी। हम्म हम्म।
इवन अब मान लो जिसको बच्चे नहीं हो रहे हैं, अब हमारे पास ही कई पेशेंट आते हैं, है ना, तो उनको अब हमने एक साइकिल दिया ट्रीटमेंट, अब अंडे बने फिर भी किसी की प्रेगनेंसी हुई किसी की नहीं हुई, तो बहुत परेशान हो जाते हैं वो लोग, क्योंकि इनफर्टिलिटी वैसे ही प्रॉब्लम है, तो उनकी भी बहुत काउंसलिंग करनी पड़ती है, हाँ, कि भाई ठीक है अभी नहीं हो रहा है, ठीक हो जाएगा, धीरे धीरे आप कोशिश करो, और उनको थोड़ा सा कंसोल करना पड़ता है, और कभी नहीं होता है तो फिर साइकियाट्रिस्ट के पास भेजना ही पड़ता है,
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। नहीं। हम्म हम्म। हम्म हम्म। भेजना पड़ता है। जी।
एंटी डिप्रेसेंट भी देना पड़ता है, इत, इस लेवल तक भी हो जाता है।
जी जी। आजकल डिप्रेशन की परेशानी तो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं।
हाँ, इसके कारण भी हो जाता है ना।
जी जी जी। आ, ये तो हुई पीसीओएस की बात है, अपने जो दर्शकों की तरफ से सवाल आए और आपने उसको बहुत ही खूबसूरत तरीके से जवाब दिया हमारे दर्शकों को। अभी जो सवाल जो मैंने अभी इसके पहले आपसे पूछा था ब्रेस्ट फीडिंग के बारे में आया है कि ब्रेस्ट फीडिंग कराते समय कि बच्चे को पर्याप्त हो गया है आहार, तो कैसे पता चलता है?
जी। हम्म, बिल्कुल। माँ कंफ्यूज रहती है कि मेरा दूध प्रॉपर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, बच्चे को पूरा हो रहा है कि नहीं हो रहा है।
हम्म। नहीं हो रहा है। जी।
तो अगर बच्चे को पूरा दूध हो जाता है तो आराम से वो पी के सो जाता है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
नहीं तो वो रोता ही रहता है, है ना?
रोता ही रहता है।
तो वो आराम से, हाँ वैसे तो बच्चे दो दो घंटे में उठ के रोते ही हैं और <laughs> पिलाते, क्योंकि शुरू शुरू में बहुत बार पिलाना पड़ता है।
पेट भरता नहीं है तो रोता रहता है। हम्म, हम्म।
तो मेनली जो हमको पता लगता है कि बच्चा ठीक फीड ले रहा है कि नहीं, तो एक बात तो पहला कि वो प्रॉपर सो जाता है, है ना?
हम्म। जी।
और दूसरी बात वो छः से आठ बार पेशाब करता है, है ना?
हम्म। जी।
छः से आठ बार वो पेशाब करता है। और तीसरी बात जो उसकी ग्रोथ होती है दस से पंद्रह ग्राम पर डे इतना होती है, और छः महीने में जो उसका वजन होता है लगभग दुगना हो जाता है, दुगना वजन हो जाता है।
जी। हम्म। अच्छा, दुगना वजन हो जाता है। जी।
हम्म, और एक साल में और ट्रिपल ऐसा वजन हो जाता है।
जी, जी।
तो अगर बच्चा इस तरह से ग्रोथ उसकी हो रही है, मतलब कि आपका फीडिंग प्रॉपर है।
जी। प्रॉपर है। एक और सवाल है पुष्पा जी हमारे बीच में, वो सवाल ये है कि जैसे जब बेबी जन्म लेता है तो माँ को दूध नहीं आता है, जो आपने कहा ब्रेस्ट फीडिंग करानी चाहिए, मिल्क नहीं आता, तो उस समय क्या करना चाहिए?
हम्म हम्म, हाँ, अगर माँ आहार अच्छा लेती है
हम्म।
तो चांसेस हैं कि अच्छा ब्रेस्ट मिल्क होगा।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात, जैसे हमने शुरू से ही कही कि जैसे ही बच्चा होता है उसको तुरंत ब्रेस्ट फीड कराना चाहिए, तो उसे एक स्टिमुलेशन होता है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म।
जैसे स्टिमुलेशन होता है तो और भी ज़्यादा ब्रेस्ट मिल्क निकलने लगता है।
हम्म।
अगर हम लेट शुरू करते हैं तो यही चांसेस हो जाते हैं कि वो होगा ही नहीं, ये होता है।
हम्म। अच्छा।
इसलिए करना चाहिए कि जैसे ही बच्चा हो तुरंत उसको लगाना चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
और फिर नहीं होता है तो फिर डॉक्टर तो फिर कुछ दवाइयाँ देते ही हैं, कई ऐसी दवाइयाँ आती हैं जिसको हम लोग लिखते हैं कि उसके कारण फिर थोड़ा सा सिक्रेशन बढ़ जाता है।
हम्म, हम्म। जी।
लेकिन मुख्य जो है यही है, एज अर्ली एज पॉसिबल आप उसको फीड कराना चालू करेंगे तो अपने आप स्वाभाविक रीति से होता है, स्वाभाविक रीति से निकलने लगता है।
हम्म, हम्म। जी, जी। जी, जी। आ, जैसे आजकल आ, शहरों में जैसे बात है कि अगर ब्रेस्ट फीडिंग कराने से चेहरे में झुर्रियाँ आती हैं तो उसके कारण वो नहीं कराते, तो क्या सही है?
हाँ, वो सोचते हैं कि रिंकल्स आ जाएंगे, है ना?
रिंकल्स आ जाएंगे, हाँ, स्किन में।
ये गलत फहमी है कि हमारी खूबसूरती कम हो जाएगी।
जी, जी। खूबसूरती कम हो जाएगी।
ये एक बहुत बड़ी गलत फहमी है, जबकि उल्टा होता है, उल्टा होता है।
जी, जी। उल्टा होता है, जैसे आपने पिछले एपिसोड में बताई कि माँ की खूबसूरती तो और बढ़ती है इसमें।
हाँ, माँ की खूबसूरती और बढ़ जाती है।
जी।
एक तो क्योंकि वो साइकोलॉजिकल सेटिस्फेक्शन मिलता है वो अलग है ना, और उसके साथ क्योंकि जो बॉडी फैट है वो बैलेंस में रहता है, तो उससे और अच्छा होता है, शेप और अच्छा होता है, झुर्रियाँ बढ़ती नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ।
ये गलत फहमी हो जाती है लोगों में।
अच्छा, गलत फहमी है। जी।
आ, एक और सवाल हमारे बीच में है। आ, वो सवाल ये है कि जैसे वर्किंग लेडीज़ होती हैं और आजकल तो आप देखते हैं कि महिलाएं घर का भी काम करती, बाहर ऑफिस का भी काम करती है और जो बेबी है उसको भी देखना है, तो बेबी को तो वो अपने साथ ले नहीं जा सकती, तो वो अपना ब्रेस्ट मिल्क ही अपने बच्चे को देना चाहती हैं, तो उसमें क्या करना चाहिए माँ को?
हम्म, हम्म, हम्म। क्योंकि हम तो यही प्रमोट करते हैं ना कि ब्रेस्ट मिल्क ही बच्चे को मिलना चाहिए।
हम्म। मिल्क ही बच्चे को मिलाइए, और माँ भी यही चाहती है कि
माँ भी यही चाहती है। हाँ, वर्किंग लेडीज माँ अगर चाहती तो तो बहुत ही अच्छा है
चाहती है, हाँ, लेकिन अब उसको बाहर ऑफिस में जाना है तो फिर वो क्या करे?
बाहर। नहीं तो आजकल तो चूंकि अवेयरनेस ऑफिसेज में भी आ रही है, तो वहाँ ऐसी जगह भी बनाई हुई है कि आप वहाँ बच्चे को साथ ले जा सकते हैं, वहाँ फीड करा सकते हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा।
और अगर नहीं ले जा सकते हैं, आपको प्रॉब्लम होती है, तो आप उसके मिल्क को, अपने मिल्क को निकाल कर रख भी सकते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
आठ घंटे तक तो आराम से रखा जा सकता है बाहर।
जी, जी।
और फ्रिज में एक अच्छे साफ बॉटल में, कांच की बॉटल हो और अच्छा साफ, बिल्कुल साफ रहना चाहिए, तो उस साफ उसमें आप फ्रिज में रख सकते हो।
हम्म, हम्म। जी। जी, जी। जी।
लेकिन 48 घंटे के बाद उस दूध को यूज़ नहीं करना चाहिए।
हम्म, हम्म।
अगर नहीं यूज़ हुआ तो उसको फेंक देना चाहिए।
जी, जी।
लेकिन जो फ्रीज़र होता है, फ्रीज का जो फ्रीज़र का जो पिछला भाग है, उसमें अगर आप रखते हो तो उसमें तीस दिनों तक रखा जा सकता है उसमें।
हम्म, हम्म। जी। अच्छा। जी।
और डीप फ्रीज़र उसमें तो और भी ज़्यादा दिनों तक रखा जा सकता है, इवन कहते हैं छः माह तक रखा जा सकता है।
जी, जी। हम्म, हम्म।
लेकिन वापस पिलाते समय ये ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि इतना ठंडा हो गया, अब ठंडा तो वो पिएगा नहीं, हाँ तो ठंडा तो पिएगा नहीं।
ठंडा हो जाता होगा, फ्रीज़र में तो जम ही जाता होगा वो। जी। हम्म, हम्म।
तो कई लोग ऐसा करते हैं कि माइक्रोवेव में डाल दिए, माइक्रोवेव में नहीं डाला जा सकता, वो बहुत नुकसान करता है।
हम्म। नहीं डालना। फिर क्या करना होगा उसको?
उसको एक बाउल लें, उसमें गर्म पानी रहे और गर्म पानी में फिर उस दूध, हाँ कोई भी ले सकते हैं, मतलब उसमें गर्म पानी रहे, हाई टेम्परेचर वाला रहे, और उसमें फिर उस मिल्क को रख दिया दूसरे बर्तन में, तो फिर वो उस टेम्परेचर पर धीरे धीरे पिघलाना चाहिए, धीरे धीरे पिघलाना चाहिए और फिर उसको ले सकते हैं।
हम्म। कांच का बाउल। जी। जी, कोई भी ले सकता है। जी, जी, जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। धीरे धीरे।
लेकिन फिर पिघलाने के बाद फिर दोबारा उसको फ्रिज में नहीं रख सकते हैं।
अच्छा।
एक बार जब हमने बाहर निकाल लिया, उसको पिघला दिया, तो फिर उसको नहीं कर सकते हैं।
नहीं दे सकते।
तो वर्किंग लेडीज़ पिलाती हैं तो बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि वो फ़ायदा तो बच्चे को कम से कम मिलता ही है।
हम्म, हम्म। आ, जैसे कि बेबी होता है बच-, माँ, तो क्या आ, एक माँ दूसरे बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करा सकती है?
वैसे तो देखिए कहीं होती है ना माँ मौसी, है ना, और लगभग मान लो दोनों के, हमारे पास कई ऐसे पेशेंट्स आते हैं, कई कहते हैं कि हमारी जो बहन थी वो वर्किंग थी, है ना, और हम लोगों का दोनों का एक साथ हुआ डिलीवरी, तो ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मेन प्रॉब्लम जो होती है इमोशनल वाली होती है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। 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 इमोशनल वाली।
अगर मान लीजिए कोई ऐसी महिला <laughs> की सर्वेंट है, है ना, और मतलब उसकी भावनाएं अलग-अलग होती है ना भाई।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
अगर अच्छी भावना है, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क तो ब्रेस्ट मिल्क होता है, जैसा बच्चा है वैसा ही प्रोड्यूस होता है,
जी। जी। जी, जी। कि मेन भावना है।
पिला सकते हैं। हाँ, पिला सकते हैं कि ब्रेस्ट मिल्क का कंपोजिशन तो वो रहता है। कभी-कभी ऐसा आप देखो होता है कि मदर एक्सपायर हो जाती है, है ना, मदर ने, ने शरीर छोड़ दिया, अब उसके बाद अब वो बच्चे को कौन पाले, तो जो माँ ले रही है तो वो माँ ब्रेस्ट फीड करती है, तो एक तो उसकी भावनाएं जुड़ जाती हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी, मेन भावनाएं हैं।
हाँ, तो इसीलिए कहते हैं ना, जन्म कोई और देता है, पालता कोई और है।
कोई और है।
तो जिस माँ ने ब्रेस्ट फीड कराया है, बच्चा उस माँ से बहुत अटैच हो जाता है।
जी, जी।
तो करा सकते हैं उसमें कोई ऐसे, क्योंकि ह्यूमन मिल्क ह्यूमन के लिए ठीक है, और जैसा बच्चा हो वैसे ही प्रोड्यूस होने लगता है।
जी, जी। जी, जी, जी।
ये एक नेचर की गिफ्ट है, वंडर है ये नेचर का, है ना।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी। आ, माँ को कोई नुकसान हो सकता है क्या इससे?
नहीं, नुकसान कोई नहीं हो सकता है, लेकिन समस्याएं आ सकती हैं।
क्या कोई समस्याएं आ सकती हैं? जी, नुकसान नहीं हो सकता, समस्याएं आ सकती हैं।
नुकसान तो नहीं होता है, समस्याएं आ सकती हैं।
जी, जी।
समस्याएं जरूर आ सकती हैं कि कुछ कुछ प्रॉब्लम हो सकती है।
हम्म।
मान लीजिए किसी कारणवश वो बच्चा दूध नहीं पी पा रहा है, है ना, और दूध बहुत निकल रहा है और आपने उस दूध को निकाला नहीं, मिल्क को बाहर नहीं किया, तो क्या होगा, ब्रेस्ट इंगॉर्ज हो जाते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। अच्छा।
और कभी-कभी इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि बिल्कुल टेंडर, बहुत दर्द होता है, बहुत तकलीफ होती है। तो इसमें तो निकाल के रख दो, जैसे हमने बताया फ्रिज में रख दिया ना, ज़्यादा हो रहा है, बच्चा मान लो नर्सरी में भर्ती है, ऐसा होता है ना कभी-कभी, कुछ प्रॉब्लम आ गई, नर्सरी में ले गए और कुछ कारणवश उसको ब्रेस्ट फीड नहीं दिया जा सक रहा है, कुछ ऐसा है, ड्रिप लग रही है, ड्रिप दे रहे हैं, है ना, बहुत प्री टर्म बच्चा है, उसको नहीं दे पा रहे हैं, तो फिर फ्रिज में आप रख दो या फिर उसको निकाल के फेंक दो, है ना, वो कर सकते हैं।
फ्रिज में रख दिया। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, होता है। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। फेंक दो, जी।
एक तो ये प्रॉब्लम आ सकती है। दूसरा, मान लीजिए इन्फेक्शन हो गया,
हम्म।
इन्फेक्शन हो गया कहीं से, है ना, बच्चे ने मान लो काट दिया, कभी कभी काट देते हैं तो उसे अल्सर हो जाता है, और अल्सर के कारण भी नहीं पिला पाते हैं तो भी ब्रेस्ट इंगॉर्ज हो जाते हैं, हाँ?
हम्म, हम्म। जी, जी। काट देते हैं। जी, जी। हम्म, हम्म।
और मान लो जब इन्फेक्शन हो जाता है तो फिर सूजन आ जाती है, उसको मेस्टाइटिस कहते हैं।
हम्म, हम्म।
और अगर आपने उस समय ध्यान नहीं दिया, सूजन है, तो फिर एब्सेस बन जाता है और फिर एब्सेस में फिर उसको जो बाहर उस पस को, एब्सेस मतलब होता है पस बन जाना, मवाद बन जाना, तो मवाद बन जाती है तो फिर उसको निकालना पड़ता है उस जगह को, आईएनडी जिसको कहते हैं, इंसिजन ड्रेनेज कहते हैं, फिर उसको निकालना पड़ता है।
हम्म, हम्म। पस बन जाना। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
वो एक बड़ी प्रॉब्लम होती है, इसलिए पहले ही ध्यान देना चाहिए कि जैसे ही थोड़ा सा भी रेडनेस हो, थोड़ी तकलीफ हो, तो आप तुरंत या निकाल दो, डॉक्टर के पास जाओ तो डॉक्टर ट्रीटमेंट दे देगा जिससे वो मवाद ना बन पाएगी।
जी। जी।
लेकिन हम लोगों के पास बहुत सारे ऐसे आते हैं जो बहुत लेट स्टेज में आते हैं, जिनको मवाद बन जाती है।
जी जी। हम्म हम्म। अच्छा।
तो जब तक मवाद नहीं निकलती है तब तक बच्चे को फीड कराए, मतलब बच्चे का फीडिंग कभी बंद नहीं करना चाहिए डॉक्टर को बिना पूछे।
हम्म हम्म। जी जी।
कि आप सोचो कि अरे मेरे को तो सूजन आ गई, वो हो गया, मेरे को तो काट दिया, नहीं, आपको फीडिंग तो कराना ही, आप डॉक्टर के पास जाओ। मतलब ब्रेस्ट फीडिंग इतना बड़ा अमृत है कि जब तक डॉक्टर खास आपको मना ना करे तब तक कराना।
तब तक कराना है।
इवन टीबी में भी कहा जाता है कि भाई मदर ट्रीटमेंट ले रही है, उसको प्रिवेंशन के लिए आप बच्चे को ट्रीटमेंट दे दो, है ना, देते हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
लेकिन ब्रेस्ट फीडिंग ऐसे बंद नहीं करते हैं।
जी।
इतना बड़ा अमृत है कि उससे अगर आपने छुड़ाया तो नुकसान ज़्यादा है।
जी। जी। नुकसान ज़्यादा है।
आपकी बीमारी तो ट्रांसफ़र नहीं होगी, लेकिन जो आपके मदर मिल्क के जो फ़ायदे हैं वो उसको कम होंगे, ये हो सकता है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
और कभी-कभी वैसे तो कम इंसिडेंस है कैंसर का, लेकिन ड्यूरिंग लैक्टेशन भी कैंसर हो जाता है।
हम्म हम्म।
कभी-कभी वो कड़ा सा गठान सा महसूस होने लगता है, तो फिर डॉक्टर के पास जाओ, डॉक्टर फिर उसमें एफ एन ए सी एक कहलाता, टेस्ट कहलाता है, मतलब एक छोटी सी निडल डालते हैं और निडल से फिर उसको निकाल कर जांच किया जाता है, माइक्रोस्कोप के अंदर नीचे देखा जाता है कि उसमें कुछ मैलिग्नेंट सेल्स तो नहीं है, तो वो दिखाया जाता है।
जी। जी जी। हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म हम्म।
मान लीजिए निपल से कुछ ब्लड डिस्चार्ज आ रहा है, कुछ है, तो भी डॉक्टर के पास जाना चाहिए।
जी। जी।
कभी-कभी फिर उस डिस्चार्ज की जांच की जाती है।
जी।
तो कुछ प्रॉब्लम्स तो आ सकती हैं, लेकिन उसका इलाज भी होता है।
हम्म।
और ऐसा ना हो कि आप अपने से इलाज करने लगें और उसका अपने से नहीं करना है और उसको, हाँ, और उसको पिलाना बंद नहीं करना जब तक डॉक्टर ना बोले।
इलाज भी होता है। जी, अपने से नहीं करना है, डॉक्टर के पास ज़रूर जाना है। हम्म हम्म। जल्दी जाना है, जल्दी सलाह लेना है।
जल्दी सलाह लेना है डॉक्टर का, हाँ, बच्चे का ब्रेस्ट फीडिंग ज़रूर कराएं।
जी, उसमें लेट ना करें और बच्चे का ब्रेस्ट फीडिंग ज़रूर कराएं। जी। आ, जो ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं बहनें, महिलाएं, उनकी डाइट कैसी होनी चाहिए?
उनकी डाइट, क्योंकि इस समय उनको कैलोरी भी ज़्यादा चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म।
जैसे प्रेगनेंसी के समय जो होती है करीब eighteen hundred to two thousand calorie की ज़रूरत होती है। इसे 500 कैलोरी और ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि मदर की जो डाइट है वही बच्चे की भी डाइट है, वही तो बच्चा ले रहा है ना, तो आपको एक्स्ट्रा तो लेना पड़ेगा ना, तो एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा और साथ में अच्छा लेना पड़ेगा।
हम्म। वही बच्चा ले रहा है। जी, एक्स्ट्रा तो लेना पड़ेगा। अच्छा भी लेना पड़ेगा।
हाँ, जैसे आपने सुना होगा कि गुड़ के लड्डू <laughs> बना देते हैं, हाँ हाँ, ड्राई फ्रूट्स वगैरह होते हैं।
जी, गुड़ के लड्डू, उसमें ड्राई फ्रूट सब डाल के।
तो ये जो हमारे रिचुअल्स या जो पुराने में बने थे ये ठीक थे, लेकिन अब अगर वही वही खाती है तो फिर तो नुकसान करता है ना, हुँ?
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
कि बहुत ज़्यादा आपने मतलब लड्डू ही लड्डू खिलाए, नहीं, बैलेंस डाइट लेना चाहिए।
जी।
और आपने तो ये देखा है कि कई लोगों को डिलीवरी के बाद तो कितने दिनों तक देते ही नहीं है खाना, खाना ही नॉर्मल डाइट ही नहीं देते।
बैलेंस डाइट। जी। जी।
अब जब नॉर्मल डाइट आप दोगे नहीं तो उसको आ, मिल्क निकलेगा कैसे? जैसे आपने कारण पूछा था ना कि भाई नहीं, नहीं निकलता, तो नहीं निकलने का ये भी कारण है क्योंकि बहुत दिनों तक देते ही नहीं है।
जी। जी जी। एक भी कारण है। जी, डाइट ज़रूरी, तब तो बच्चे को मिल्क मिलेगा ना।
हाँ, हम बार-बार उनको कहते हैं कि भाई आप पूरा हेल्दी डाइट, फुल डाइट लो।
जी। हम्म, कहीं कहीं ग्रामीण में क्षेत्रों में अंधविश्वास जैसे है।
हाँ, ग्रामीण नहीं, हम तो इधर के शहरों की बात कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास तो शहरों के सारे पेशेंट्स आते हैं ना ज़्यादा, तो शहरों की बात कर रहे हैं, क्योंकि जो दादी नानी जो सास जो होती हैं ना, वो तो सब पुराने वाले कंसेप्ट की रहती हैं और बहुएं रहती हैं, तो बहुएं अब क्या करें, मजबूरी में कुछ कर भी नहीं पाती।
अच्छा, शहरों में भी नहीं देते। जी जी जी। जी। जी जी। जी जी। जी।
अब देने वाली तो सास है ना, अब सास ही नहीं देगी, इसीलिए इस प्रोग्राम के माध्यम से यह भी सासों को भी संदेश है कि कम से कम अपनी बहुओं को डिलीवरी के बाद पूरा भोजन जरूर दें।
हम्म हम्म। पूरा आहार जरूरी है उसको देना।
हाँ, ऐसा ना सोचे कि नहीं हमें तीन दिन कुछ नहीं देना है, फिर देना है तो बिना नमक का और बिल्कुल ऐसा खाना खाते हैं वो लोग फीका कि वो खा भी नहीं सकते ना।
हम्म हम्म। फीका फीका, हाँ। हम्म हम्म।
अब कैलोरी भी ज़्यादा चाहिए, डाइट भी ज़्यादा चाहिए, तब तो मिल्क निकलेगा ना।
जी जी।
तो इतना कम देते हैं कि वो स्वाद नहीं रहता, तो स्वादिष्ट भोजन लेना चाहिए और उसमें बाकी सब लें, कार्बोहाइड्रेट भी अच्छा खाएं, प्रोटीन भी बढ़िया नहीं, प्रोटीन भी एक्स्ट्रा लेना चाहिए इस समय, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में सारा कंटेंट रहता है ना, ब्रेस्ट मिल्क भी रहता, वो कार्बोहाइड्रेट भी रहता है, प्रोटीन भी रहता, फैट रहता, सब लेना चाहिए।
स्वाद नहीं रह। जी जी। जी जी जी। हम्म हम्म। जी।
ड्राई फ्रूट्स और जो गुड़ देते हैं, गुड़ के लड्डू तो बहुत अच्छा, लेकिन उसके अलावा भी पूरा देना चाहिए, क्योंकि सिर्फ एक ही चीज़ स्वाद नहीं आती है।
जी जी।
ग्रीन वेजिटेबल्स भी दें, सारी चीज़ें देते हैं, स्वादिष्ट भोजन देना चाहिए, और क्योंकि कैलोरी की ज़्यादा आवश्यकता होती है, स्वादिष्ट और हेल्दी।
स्वादिष्ट भोजन दे। जी जी। जी जी। जी, स्वादिष्ट और हेल्दी।
जैसे कई लोग हल्दी देते हैं ना बूंद, वो भी अच्छी प्रथा है, क्योंकि हल्दी एंटीसेप्टिक होता है।
हम्म हम्म। जी। जी, गुड़ में डाल के हल्दी खिलाते हैं।
हाँ, नहीं अलग से भी कई लोग खाते हैं, अलग से खाते हैं, बहुत सारे लोग जो है हल्दी को भून के खाते हैं, वो भी अच्छा, दैट इज़ गुड, बढ़िया है वो, है ना, वो खा सकते हैं।
अच्छा, अलग से भी खाते हैं। जी जी। जी।
तो डाइट पर तो विशेष ध्यान देना ही चाहिए।
जी, ये तो हुआ कि डाइट पर हमको विशेष ध्यान देना है।
और क्या इसमें एक्सरसाइज की जा सकती है या नहीं करनी चाहिए?
हाँ, ड्यूरिंग लैक्टेशन, ब्रेस्ट फीडिंग के समय, ब्रेस्ट फीडिंग के समय बिल्कुल ही एक्सरसाइज करनी चाहिए।
जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, एक्सरसाइज बिल्कुल करनी।
एक्सरसाइज का रोल है, भले ऑपरेशन हुआ है, ऑपरेशन के डेढ़ महीने के बाद आप सारी एक्सरसाइज कर सकते हो।
हम्म। जी, जी, सारे
सूक्ष्म व्यायाम तो शुरू से ही कर सकते हैं, है ना?
हम्म, हम्म, हम्म।
अ, मतलब अनुलोम विलोम और सूक्ष्म व्यायाम जो होते हैं ना, जोड़ों को खोलने के, वो तो शुरू से कर सकते हैं, लेकिन जो पेट के जो व्यायाम होते हैं वो सीजर में थोड़े से लेट करते हैं, डेढ़ महीने के बाद करते हैं लगभग।
जी, जी। जैसे आपने बताया डॉक्टर पुष्पा जी कि माँ की भावनाएं बच्चे को मिलती हैं, तो माँ जो है मोबाइल से, टीवी से तो बिल्कुल दूर है, साथ में स्ट्रेस ना ले, तो थोड़ा इसके लिए कोई मेडिटेशन है क्या कि जो माँ बच्चे को पहुंचा सके माँ?
हाँ, हाँ। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, तो फिजिकल एक्सरसाइज तो करे, है ना, फिजिकल एक्सरसाइज तो जस्ट डिलीवरी के बाद ही करे, लेकिन मेडिटेशन भी जरूर करे, बहुत जरूरी है, क्योंकि मेडिटेशन अर्थात मन को शांत रखना, और आप शांत रहोगे तो बच्चा भी शांत रहेगा।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, बहुत ज़रूरी है। जी। माँ शांत तो बच्चा शांत।
तो चाहे कोई भी स्टेज में हो, जितने आपने क्वेश्चन पूछे, मेनोपॉज हो, पीसीओएस हो, चाहे ब्रेस्ट फीडिंग की बात हो, पूरी लाइफ में मीनार्की टू मेनोपॉज, पूरे समय मेडिटेशन का बहुत इम्पोर्टेंस है, तो करना ही चाहिए।
हर एक में मेडिटेशन का रोल है। जी। जी। हम्म। आपने बहुत ही खूबसूरत तरीके से प्रश्नों के जवाब दिए और सभी दर्शकों को भी मुझे लगता है बहुत खुशी मिली होगी और बहुत सारे उनको हल भी उस चीज़ से मिल गए होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद doctor Pushpa Pandey ji.
Thank you. Om Shanti.
Om Shanti. मुझे लगता है कि आपको सिर्फ जानकारी ही नहीं, बहुत सारी अंदर धारण करने की चीज़ें आपको मिल गई और आप करने भी लगे होंगे और दूसरों को भी आप जागरूक करेंगे। जो भी इस एपिसोड को देख रहे हैं तो हमें चाहते हैं कि आप सिर्फ देखें, सुनें और समझें ही नहीं, बाकी और भी दूसरों को इसके लिए जागरूक करें। फिर मिलेंगे। ओम शांति।
Om Shanti.
धन्यवाद।